किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dhakad Agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मक्का की फसल में खरपतवार नियंत्रण के बारे में। मक्का की फसल में कई प्रकार के खरपतवार उगते हैं, जिनमें से सबसे प्रमुख खरपतवार होते हैं मोता घास, दूब घास, सावा, बोकना व गाजर घास। ऐसे खर, खतरनाक खरपतवारों का सफाया करने के लिए इस वीडियो में हम छः ऐसी बेस्ट दवाइयों के बारे में बात करेंगे, जिनका उपयोग अगर आप मक्का की फसल में करते हैं तो आपको सभी प्रकार के खरपतवार खरपतवारों से छुटकारा मिल जाएगा और साथ ही साथ दो से ढाई महीने तक आपको खरपतवार की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो अगर आप भी मक्का की खेती करते हैं और खरपतवार की समस्या से परेशान होते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो में जो भी छः दवाइयों के बारे में हम बात करेंगे, उनमें से अगर आप किसी एक दवा का भी स्प्रे करते हैं तो आप दो से ढाई महीने तक खरपतवार की समस्या से छुटकारा पा सकेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको सारी जानकारी समझ में आ जाए। वीडियो शुरू करें उससे पहले जो भी किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सबसे पहले चैनल को स्क्रीन पर दिए लाल अक्षर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके पास में आए घंटी के निशान को ऑल पर दबा दीजिए ताकि आगे भी आपको हमारे चैनल के माध्यम से नई नई जानकारियाँ देखने को मिलती रहेगी। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम मक्का की फसल के लिए छः सबसे बेस्ट खरपतवार नाशी दवाइयों के बारे में बात करने वाले हैं, जो मक्का की फसल में उगने वाले मोता घास, दूब घास, सावा, बोकना व गाजर घास जैसे खरपतवारों के साथ साथ पचास प्रकार के खरपतवारों को मारने में सहायक साबित होगी। यानी लगभग हर एक प्रकार के चारे को ये दवाइयाँ नष्ट कर, कर देगी। और किसान भाइयों, ये दवाइयाँ ऐसी दवाइयाँ हैं जिनका स्प्रे करने के बाद ये दवाइयाँ साठ दिन तक किसी भी प्रकार के खरपतवार को अपने खेत में नहीं उगने देगी। और ये दवाएँ मक्का की फसल पर कोई भी नुकसान पहुँचाने वाली दवाइयाँ नहीं है। तो अब बात करते हैं उन दवाओं के बारे में। तो सबसे पहले नंबर पर हम बात करेंगे बायर कंपनी की लोडिस दवा के बारे में, बायर कंपनी की लोडिस हर्बिसाइड के बारे में। किसान भाइयों, बायर कंपनी की जो लोडिस दवा आती है, इसके अंदर अगर टेक्निकल की बात की जाए तो इसके अंदर टेक्निकल टेम्बोट्रायन बयालीस परसेंट एस फॉर्म में इसके अंदर पाया जाता है। अगर इसकी डोज और कीमत की बात की जाए तो डोज इसका जो 115 ml का जो पैकेट आता है वो एक एकड़ के लिए पर्याप्त आता है। आपको एक एकड़ में 115 ml दवा का स्प्रे करना चाहिए। अगर इसकी कीमत की बात की जाए तो इसकी 115 ml का जो पैकेट आता है उसकी कीमत मार्केट में 1500 से 1600 रुपये के बीच में रहती है। इसके अंदर एक छोटी डिब्बी होती है और एक बड़ी डिब्बी होती है। साथ ही साथ इसके अंदर एक एट्राजिन पाउडर का पाउच आता है। ये तीनों ही दवाएँ इसके अंदर मेन चीज़ होती है। जो पहले नंबर की छोटी डिब्बी होती है उसके अंदर मुख्य दवा पाई जाती है और एक इसमें चिपको पाया जाता है और एक एट्राजिन का पाउडर जो है पाउच इसमें पाया जाता है। किसान भाइयों, अब दूसरे नंबर पर अगर बात करें तो दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे बीएसएफ कंपनी की टिंजर के बारे में।
किसान भाइयों, यह भी एक बहुत ही शानदार खरपतवारनाशी मक्का की फसल के लिए मानी जाती है। अगर इसके अंदर टेक्निकल की बात की जाए तो इसके अंदर टेप्रामिजोन तैंतीस पॉइंट छः परसेंट एस सी फॉर्म में इसके अंदर पाया जाता है। किसान भाइयों, इस टेक्निकल के नाम से मार्केट में कई प्रकार की कंपनियां अलग-अलग अपने ब्रांड बनाती है, जिनमें पीआई की कंपनी की अगर बात की जाए तो पीआई कंपनी एलियट नाम से इसी टेक्निकल की दवा बनाती है। एफएमसी की बात की जाए तो एफएमसी गिलार्डो के नाम से ये दवा बनाती है और अडामा कंपनी की बात की जाए तो अडामा कंपनी फलिगो के नाम से ये दवा बनाती है। ये सभी दवाइयाँ एक ही टेक्निकल वाली है, बस इनमें नाम और कंपनी का फ़र्क है। अगर किसान भाइयों टिंजर के डोज की बात की जाए तो इसके अंदर जब भी हम टिंजर का स्प्रे मक्का की फसल में करते हैं तो इसका जो पैकेट होता है 30 ग्राम का पैकेट होता है, एक एकड़ के लिए पर्याप्त आता है। आपको एक एकड़ में 30 ग्राम टिंजर दवा का स्प्रे करना चाहिए। किसान भाइयों, 30 ग्राम टिंजर की कीमत 1500 से 1600 रुपये के बीच में पड़ती है। इसके अंदर भी एक छोटी डिब्बी होती है, एक बड़ी डिब्बी होती है और एक एट्राजिन का इसके अंदर पैकेट आता है। सेम लोडिस के जैसा ही इसके अंदर जो है पैकिंग रहती है। किसान भाइयों, तीसरे नंबर पर अगर बात करें तो तीसरे नंबर पर आती है सेम्प्रा। किसान भाइयों, धानुका कंपनी की जो सेम्प्रा आती है, यह जो सेम्प्रा है इसी के सेम टेक्निकल वाली एक और दवा आती है जो कि भारत इंसेक्टिसाइड कंपनी इसका निर्माण करती है, जिसका नाम है एलान। किसान भाइयों, एलान और सेम्प्रा दोनों के अंदर एक ही टेक्निकल पाया जाता है। अगर इनके अंदर टेक्निकल की बात की जाए तो सेम्प्रा में टेक्निकल हेलोसल्फ्यूरॉन मेथाइल पिचहत्तर परसेंट डब्ल्यू पी यानी कि वेटेबल पाउडर के रूप में इनके अंदर आते हैं। किसान भाइयों, सेम्प्रा का उपयोग, सेम्प्रा जैसी दवाओं का उपयोग उन खेतों में किया जाता है जहां पर मोथा घास की समस्या सबसे ज़्यादा देखी जाती है। तो अगर आपके खेतों में मोथा घास की समस्या है और आप मोथा घास की समस्या से परेशान हो चुके हैं तो आप उस खेत में जो है सेम्प्रा का स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, अगर इसके डोज और कीमत की बात की जाए तो डोज की सबसे पहले हम बात करेंगे। इसका जो एक एकड़ के लिए जब हम स्प्रे करने के लिए दवा लाते हैं तो जो 36 ग्राम का पैकेट आता है वो एक एकड़ के लिए पर्याप्त आता है। मतलब एक एकड़ में 36 ग्राम सेम्प्रा का स्प्रे हमें करना पड़ता है। अगर इसकी कीमत की बात की जाए तो इसकी कीमत भी 1500 से 1600 रुपये पर पैकेट के हिसाब से मार्केट में मिलती है। किसान भाइयों, ये हो गई सभी दवाइयाँ। अगर एक बार फिर से मैं आपको नाम लेकर बताऊं तो पहला था बीएसएफ की लोडिस, दूसरा बीएसएफ की टिंजर और तीसरा धानुका सेम्प्रा, चौथा एलान और पांचवा पीआई एलियट और छठा जो है एफएमसी की गिलाडो। ये सभी दवाइयाँ आप मक्का की फसल में खरपतवार नियंत्रण के लिए स्प्रे कर सकते हैं। अगर किसान भाइयों इनका स्प्रे करते समय सावधानियों की बात करें तो लोडिस, टिंजर, एलियट, गिलार्डो या फलीगो का स्प्रे करते समय मक्का की फसल पाँच से दस पत्ती की हो जानी चाहिए। और खरपतवार की बात करें तो खरपतवार तीन से छः पत्ती का खरपतवार होना चाहिए, तभी आप स्प्रे करें। सेम्प्रा या एलान का स्प्रे करते समय तीन से छः पत्ती के मोथा घास पर ही जो है इसका स्प्रे करें। अगर मोथा घास में फूल आ जाते हैं तो उसके बाद में सेम्प्रा या एलान का स्प्रे इस पर ना करें, क्योंकि उस समय पर इसका रिजल्ट अच्छा नहीं मिल पाता है। किसान भाइयों, सभी दवाओं के स्प्रे के समय खेत में पर्याप्त नमी होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अगर नमी पर्याप्त मात्रा में नहीं होगी तो आपकी फसल को भी झटका लग सकता है, इसलिए पर्याप्त मात्रा में नमी होना चाहिए। और किसान भाइयों, स्प्रे करने के सात आठ दिन बाद तक अगर बारिश नहीं होती है तो आपको उसके बाद में सिंचाई कर देना चाहिए। किसान भाई, सभी दवाओं का स्प्रे आप सुबह के समय ही करें। स्प्रे के तीन से चार घंटे तक बारिश आने की संभावना नहीं होनी चाहिए। मतलब जब आप स्प्रे करते हैं तो उसके तीन चार घंटे तक बारिश नहीं आनी चाहिए, तभी यह दवा अच्छी तरीके से जो है खरपतवार की जड़ों तक पहुंचती है। इसके अलावा सेम्प्रा व एलान का उपयोग आप स्वीट कॉर्न और पॉप कॉर्न वाली मक्का में ना करें, क्योंकि यह खाने में अधिकतर काम में आती है, तो आप इसका उपयोग इन मक्काओं में ना करें। तो किसान भाइयों, जब भी आप किसी खरपतवार नाशी का स्प्रे करते हैं तो जो भी चारा आपके खेत में होता है उन चारों को आप पशुओं को ना खिलाएं, इससे पशुओं पर भी साइड इफेक्ट दिखाई दे सकता है। तो इस प्रकार से ये इन खरपतवार नाशी दवाओं का उपयोग करके आप मक्का में खरपतवार नियंत्रण कर सकते हैं। किसान भाइयों, जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।